हाय गाइस, सत श्री अकाल, नमस्ते, welcome back to my channel. तो ये रहा जी हमारा पीतल का पतीला जिसे आज हम चमकाने वाले हैं और साफ़ करने वाले हैं। तो आप इसकी हालत देख सकते हैं कितना काला है, देखिए अंदर से भी और बाहर से भी। ये काफ़ी साल पुराना है तो पड़ा पड़ा शायद ये पीतल के बर्तन है जो ऐसे हो जाते हैं अगर नहीं यूज़ करो इनको।
और उसको साफ़ करने के लिए हमें चाहिए जी सिर्फ एक नींबू, एक नींबू चाहिए जी और उसके बाद हमें चाहिए सिर्फ नमक। दो चीज़ें चाहिए जी, बस दो चीज़ों से ही हम ये पतीले को एकदम सोने के जैसे चमका देंगे। तो आप देख रहे हैं ना, नींबू का मैंने इधर सिर्फ जूस डाला है और हाथ से थोड़ा सा इसको घिसा है तो एकदम से चमक गया है हमारा पतीला है जो। आ, तो देखिए जी ये दो चीज़ें चाहिए सिर्फ हमें, कोई ज़्यादा महंगी नहीं है। अगर नींबू का हिसाब लगाएं तो देखिए हमारे तो इधर नींबू जी दस रुपये के छः नींबू मिल जाते हैं, <laughs> दस रुपये के छः नींबू मिलते हैं। अगर हिसाब लगाएं तो एक डेढ़ रुपये का एक नींबू पड़ता है हमें। सिर्फ एक नींबू देखिए इस पर लगेगा। और नमक चाहिए, नमक की नमक भी देखिए हमारे घरों में, सबके घरों में होता है, कोई ऐसा घर नहीं है जिनके घर पर नमक नहीं है। तो देखिए जी मैं नींबू और नमक का इधर इस्तेमाल कर रही हूँ और आपके सामने देखिए, बस आपके देखते देखते ये पतीला है जो हमारा सोने के जैसा चमक जाएगा। <laughs> तो आप इधर डिफरेंस देख रहे हैं जी, एक साइड से देखिए काला है हमारा पतीला और एक साइड से देखिए जी मैंने बिल्कुल उसको साफ कर दिया है, चमका दिया है बिल्कुल। और आप देख सकते हैं देखिए जो जिधर जिधर हमने नींबू और नमक लगाया है उधर से पतीला बिल्कुल चमक गया है। और मुझे इधर कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, सिर्फ हल्के हाथों से मैं इसको घिस रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने कोई भी एक्स्ट्रा इधर स्क्रब वगैरह नहीं यूज़ किया, बस हाथों से ही इसको हल्के हल्के हाथ से रगड़ते हुए ये हम साफ़ कर रहे हैं जी। एक्चुअली ये पतीले की ना जी मुझे एक रिक्वेस्ट आई थी मेरे दूसरे चैनल पर, मेरे कुकिंग चैनल पर मुझे एक रिक्वेस्ट आई थी कि पीतल के जो बर्तन होते हैं ना डिशवॉशर में आप डालकर हमें डेमो दिखाइए कि ये डिशवॉशर में ये बर्तन साफ़ होते हैं या फिर नहीं होते। तो मैंने जी डिशवॉशर में डाला तो ये पतीला साफ़ नहीं हुआ क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा था ये पतीला, गंदा मतलब पुराना था तो इसलिए नहीं हुआ ये पतीला। और अब भी ये मैं पतीला साफ़ करने के बाद इसको वापस से डिशवॉशर में डालूंगी, फिर मैं रिज़ल्ट देखूंगी कि ये हमारे मतलब जो रेगुलर हम यूज़ करते हैं पीतल के बर्तन वो डिशवॉशर में क्लीन होते हैं या फिर नहीं होते। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन पर जाकर, लिंक पे जाकर वो वीडियो मेरी चेक कर सकते हैं जी, मेरे दूसरे चैनल पर है वो वीडियो।
तो देखिए जी बाहर से तो हमने साफ़ कर दिया है अच्छी तरह से पतीला और अब बारी आ गई है अंदर की। अंदर देखिए जी मैंने इसका जूस गिराया है, तो आप देख रहे हैं सिर्फ जूस गिराने से ही कितना इसका कलर चेंज हो गया है। और बस हमें ऐसे ही हल्के हाथों से इधर मल देना है जी। तो आपने देखा जी इधर हमें नमक कितना लगा है, सिर्फ एक चम्मच डेढ़ चम्मच के जितना इधर नमक हमने यूज़ किया है, जो कि हमारे रोज़ की जो डेली की जो सब्ज़ी हम बनाते हैं बस उसमें उतना हम यूज़ करते हैं। एक टाइम की सब्ज़ी का नमक हमने आज इधर यूज़ कर लिया है जी और एक नींबू यूज़ किया है, आपने देखा है ना। देखिए
तो अगर देखिए जी आपके पास नींबू नहीं है तो आप इधर विनेगर यूज़ कर सकते हैं, जो वाइट सिरका होता है ना, बस वो यूज़ कर सकते हैं। इमली ले सकते हैं जी, और, और भी कोई खट्टी चीज़ जैसे आमचूर वगैरह हो गया वो ले सकते हैं। बस ऐसे खट्टी कोई भी चीज़ ले लीजिए और नमक डाल लीजिए जी उसमें, और हमारे बर्तन है जो क्लीन हो जाएंगे अच्छी तरह से। और ऐसे ही हम तांबे के बर्तन भी क्लीन कर सकते हैं। मैं जो हमारी मंदिर की थाली वगैरह हो, होती है ना तांबे की, तो वो ऐसे ही क्लीन करती हूँ। कभी विनेगर डाल लेती हूँ नींबू इसमें, और कभी नींबू डाल लेती हूँ और थोड़ा सा नमक डाल लेती हूँ और चमक जाते हैं बर्तन हमारे ऐसे ही।
ये जो आप मेरे हाथ में ब्रेसलेट देख रहे हैं ना, ये मेरी बेटी ने बनाकर दिया था मुझे। मैं बोला चलो बता दूं आपको, नहीं तो बोलेंगे बच्चों वाला ब्रेसलेट पहनकर बैठी हुई है। <laughs> तो हमारा ये जो पतीला था ना जी काफ़ी काला और पुराना था, इसलिए मैंने इसको साफ़ करने के लिए नींबू और नमक का इस्तेमाल किया है। जो आप रेगुलर बर्तन यूज़ करते हैं ना पीतल के अपने घर पर, तो वो तो जी हमारे बर्तन वॉश ये धोने वाली सोप से ही हो जाते हैं, लिक्विड से ही हो जाते हैं। आप कभी कर कर देखना। ये तो ज़्यादा पुराना था इसलिए मैंने ऐसे किया साफ़ इसको। तो देखा आपने कैसे मिनटों में हमने इसको चमका दिया है। तो आज की वीडियो को करते हैं जी इधर ही एंड। अगर अच्छी लगी तो लाइक का बटन दबा दीजिए। चैनल पर नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए जी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।